नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज कुछ सिद्धांत करेंगे। मैंने कुछ trick बनाई है सिद्धांत की। सबसे पहले थार्नडाइक देखते हैं। trick ये है, शिक्षा बहुत प्रयास और प्रयत्न के द्वारा उद्दीपन अनुक्रिया करके एस आर थ्योरी ने संबंधवाद अधिगम से बांधा है। ठीक है, ये लाइन याद कर लो या फिर इसका रट्टा मार लो। दोबारा फिर बोल देता हूं मैं, शिक्षा बहुत प्रयास और प्रयत्न करके उद्दीपन अनुक्रिया करके एस आर थ्योरी ने संबंधवाद अधिगम से बांधा है। ठीक है, देखो शिक्षा, शिक्षा से लेते हैं हम, शिक्षा मनोविज्ञान के जनक थार्नडाइक। ठीक है, बहुत, बहुत से बहुखंड और बहुतो बुद्धि का सिद्धांत भी कौन है? थार्नडाइक। ठीक है, प्रयत्न, प्रयत्न, प्रयत्न एवं त्रुटि, ये भी कौन हो गया? थार्नडाइक। ठीक है, फिर प्रयास, प्रयास क्या हो गया? प्रिय, प्रयत्न एवं त्रुटि हो गया, प्रयास एवं भूल हो गया। ठीक है, उद्दीपन अनुक्रिया करके उद्दीपन अनुक्रिया हो गया, S R theory direct S R theory हो गया, संबंधवाद संबंधवाद हो गया, अधिगम से बांधा है अधिगम का बंद हो गया, देखो अधिगम का बंद हो गया, और संयोजनवाद, सभी इसी में हो जाएंगे। देखो दोबारा बोल देता हूं मैं trick, शिक्षा बहुत प्रयास और प्रयत्न के द्वारा उद्दीपन अनुक्रिया करके एस आर थ्योरी ने संबंधवाद अधिगम से बांधा है। शिक्षा से शिक्षा मनोविज्ञान, बहुत्व या बहुखंड, प्रयास एवं भूल, सॉरी प्रयास एवं त्रुटि, प्रयत्न एवं भूल, इससे उद्दीपन अनुक्रिया करके S R theory, S R theory हो जाएगा, ये संबंधवाद हो जाएगा और संयोजनवाद भी बोल सकते हैं हम, इसके ऐसे ले लेंगे। ठीक है, और अधिगम से मतलब अधिगम का बंद, ये सभी किस में आएगा? थार्नडाइक में आएंगे। ये सभी trick किसकी हो जाएगी? थार्नडाइक की। अगली trick देखते हैं, अगली trick देखते हैं विलियम जे-, जेम्स के बारे में। विलियम जेम्स की क्या trick है? विलियम जेम्स ने आधुनिक मनोविज्ञान पर, विलियम जेम्स ने आधुनिक मनोविज्ञान पर, पर कार्य करके आत्मसमर्पण किया। ठीक है, विलियम जेम्स ने क्या किया? आधुनिक मनोविज्ञान पर कार्य करके आत्मसमर्पण किया। ये याद कर लो, या फिर विलियम जेम्स ने आधुनिक मनोविज्ञान पर कार्य करके आत्मसमर्पण किया। अब देखो आधुनिक मनोविज्ञान, ठीक है, एक तो ये सिद्धांत दिया किसने? विलियम जेम्स ने, ठीक है। एक पर कार्य करके, मतलब कि पर कार्यवाद संप्रदाय किसने दिया? विलियम जेम्स ने। हमने बस एक ट्रिक पकड़नी है जिससे क्लू मिल जाए, बाकी तो हम ऑप्शन से पता लगा लेंगे, ठीक है। आत्मसमर्पण का मतलब आत्म संप्रदाय किसने किया? विलियम जेम्स ने। ये तीनों किसके सिद्धांत है? विलियम जेम्स के, ठीक है। विलियम जेम्स ने आधुनिक मनोविज्ञान पर कार्य करके आत्मसमर्पण किया। आधुनिक मनोविज्ञान का मतलब आधुनिक मनोविज्ञान विलियम जेम्स, पर कार्य का मतलब पर कार्यवाद संप्रदाय, ठीक है। आत्मसमर्पण का मतलब आत्म संप्रदाय की अवधारणा किसने किया? विलियम जेम्स ने, ठीक है। आधुनिक मनोविज्ञान के विलियम जेम्स थे, ठीक है। और मनोविज्ञान के कौन थे? अगर मनोविज्ञान के बोल दिए जाए तो मनोविज्ञान के जनक कौन थे? अरस्तु। कौन थे? अरस्तु, ठीक है। मनोविज्ञान के जनक थे अरस्तु और आधुनिक मनोविज्ञान के कौन थे? विलियम जेम्स। अगली ट्रिक देखते हैं। देखो अगली ट्रक ट्रिक देखो, जेपी गिलफोर्ड। गिलफोर्ड ने पहला सिद्धांत दिया त्रिआयाम का। देखो त्रि का मतलब हम क्या लेते हैं? त्रि का मतलब होता है तीन। अब तीन देखो, एक दो तीन, तीन नाम किससे बना है? तीन नामों से मिलकर कौन सा बना है? जेपी गिलफोर्ड। तो त्रिआयाम किसका सिद्धांत हो गया? जेपी गिलफोर्ड का, क्योंकि त्रि त्रि तीन, तीन किसमें है? जेपी गिलफोर्ड में। एक दो तीन, ठीक है। और बुद्धि संरचना की खोज भी किसने, बुद्धि संरचना की खोज कर रहा हूँ, सॉरी, बुद्धि संरचना का सिद्धांत किसने दिया? जेपी गिलफोर्ड ने, ठीक है। अब अगली ट्रिक देखते हैं। देखो अल्फ्रेड बीने, ट्रिक ये है, बीने और बीने और साइमन ने मिलकर एक प्रकार से बुद्धि परीक्षणों को जन्म दिया। बीने <coughs> सॉरी बीने और साइमन ने मिलकर एक प्रकार से बुद्धि परीक्षण को जन्म दिया। देखो अब नाम से ही क्लियर हो रहा है, बीने और साइमन ने मिलकर। अब बीने और साइमन ने मिलकर, देखो बीने और साइमन बुद्धि परीक्षण के प्रतिपादक कौन थे? अल्फ्रेड बीने। अब ये तो इसके नाम में ही आ गया, ठीक है। मिलकर एक प्रकार से, एक प्रकार का मतलब एक खंड, एक खंड, एक खंड बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया? अल्फ्रेड बीने ने, ठीक है। बुद्धि परीक्षणों को जन्म दिया। अब देखो तीसरा, बुद्धि परीक्षणों को जन्म दिया, ये भी हो गया। बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता कौन है? अल्फ्रेड बीने। इसी में हो गया बीने और साइमन ने मिलकर, पहला हो गया बीने साइमन बुद्धि का परीक्षण अल्फ्रेड बीने ने। एक प्रकार से, एक प्रकार मतलब एक खंड से, ये भी हो गया। बुद्धि परीक्षणों को जन्म दिया, किसने दिया? ये बुद्धि परीक्षणों के जन्मदाता कौन थे? अल्फ्रेड बीने, ठीक है। अगली ट्रिक देखते हैं।
अगली Trick देखते हैं। जब दो और तीन बुद्धि शक्ति वाले आदमी मिलते हैं तो वे सामान्य को भी विशिष्ट में बदल देते हैं। क्या Trick है? जब दो और तीन, मतलब कि दो और तीन आदमी हैं, जब उनकी बुद्धि मिलती है तो वह अधिक शक्ति हो जाती है। तीन आदमी एक साथ काम करेंगे जल्दी हो जाएगा, तो वे सामान्य चीज को भी विशिष्ट में बदल देते हैं। बस हमने ये Trick याद रखनी है, ठीक है। जब दो और तीन बुद्धि शक्ति वाले आदमी मिलते हैं तो वो सामान्य को भी विशिष्ट में बदल देते हैं। देखो, दो का मतलब दो खंड, तीन का मतलब तीन खंड। बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया? स्पीयरमैन ने, ठीक है। सामान्य को भी विशिष्ट कर देते हैं, मतलब कि सामान्य व विशिष्ट तत्वों के सिद्धांत प्रतिपादक कौन थे? स्पीयरमैन, ठीक है। बुद्धि शक्ति वाले आदमी, बुद्धि शक्ति मतलब बुद्धि का द्वय शक्ति का सिद्धांत किसने दिया? स्पीयरमैन ने। हमने बस एक छोटी सी Trick पकड़नी है या क्लू पकड़ना है जिससे पेपर में हमको ऑप्शन दे के आसानी हो जाए, ठीक है। जब जैसे कि सामान्य और विशिष्ट मिल गया हमको, हम डायरेक्ट लगा देंगे किसने दिया? स्पीयरमैन ने, ठीक है। अगली Trick देखते हैं। देखो अगली बी एफ स्किनर की कौन सी है? सक्रिय अनुबंधन और क्रिया प्रस्तुत अनुबंधन। इसको कैसे याद करेंगे? देखो, सक्रिय को हम एस से डिनोट कर दें और क्रिया को हम के से डिनोट कर दें तो ये क्या बन गया? स्किनर। डायरेक्ट हमारे मन में अगर ऑप्शन में स्किनर आ जाए, मान लो चार ऑप्शन है, उनमें से एक ऑप्शन स्किनर है। अब स्किनर को हम याद करेंगे भाई एस के, एस के मतलब सक्रिय और क्रिया का जो सिद्धांत था वो स्किनर ने दिया था। अगर है तो ठीक, नहीं तो एक ऑप्शन कट हो जाएगा, ठीक है, स्किनर। अगली देखते हैं। तबीयत खराब होने के कारण मैं बीच में नहीं डाल पाया वीडियो, और आज भी मेरे ख्याल से इतनी अच्छी नहीं डाली, तबीयत ज़्यादा ख़राब है, फिर भी कोशिश कर रहा हूँ। देखो, मैं मैस्लो की Trick बनाई है, मांग और पूर्ति को, मांग और पूर्ति को मंगवाने के लिए या मांगने के लिए, मांग और पूर्ति को मांगने के लिए हमारे अंदर आत्मज्ञान और स्व अभिप्रेरणा होनी चाहिए। मांग और पूर्ति को मांगने के लिए हमारे अंदर आत्मज्ञान और स्व अभिप्रेरणा होनी चाहिए। अब देखो, मांग और पूर्ति का सिद्धांत किसने दिया? मांग और पूर्ति का मैस्लो ने, ठीक है। आत्मज्ञान का सिद्धांत किसने दिया? मैस्लो ने, ठीक है। अब स्व अभिप्रेरणा, इसका पूरा नाम क्या है? स्व यथार्थीकरण अभिप्रेरणा का सिद्धांत किसने दिया? मैस्लो ने। तो इस तरीके से हमको थोड़ा हाथ क्लू मिल जाएगा जिससे हमको पता चल जाएगा, ठीक है। मांग और पूर्ति को मांगने के लिए हमारे अंदर आत्मज्ञान और स्व अभिप्रेरणा का होनी चाहिए, ठीक है। कुछ और ट्रिक मैं अगली वीडियो में डालूंगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही काफ़ी। Thank you student.